India vs Australia, वो सीरीज जिसका सबको इंतजार था, जिसके ऊपर सबकी निगाहें थी, क्योंकि वर्ल्ड कप 2023 India अपने घर में खेलने वाली है और ये सीरीज भी घर में होने जा रही है। वनडे का फॉर्मेट है, इस सीरीज का फॉर्मेट भी वनडे का है। तो ऐसे में 5 अक्टूबर से जो शुरू होने वाला वर्ल्ड कप है उससे पहले ये मुकाबले बहुत अहम देखे जा रहे हैं, क्योंकि कई खिलाड़ी इससे बाहर भी हो सकते हैं, तो कई खिलाड़ियों के पास मौका है वर्ल्ड कप में आने का, और कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने एक बार फिर कमबैक किया है लंबे अरसे के बाद। उसी तमाम चीजों पर हम बात करेंगे। मैं हूं असद और मेरे साथ है फारूक। तो फारूक, आज के मुकाबले को किस तरह से देख रहे हैं सबसे पहले तो?
असद, आज के मुकाबले को नहीं, इस पूरे तीन मुकाबले को मैं इस तरह से देख रहा हूं कि Australia को एक सर्विंग प्लेट पर पूरा का पूरा कंडीशन दे दिया गया है कि ये लो जी, यहाँ आकर खेलो, देखो कैसा मुकाबला है, देखो कैसी पूरी सिचुएशन है, फिर उसके बाद आराम से वर्ल्ड कप में आप एंट्री करना। तो मुझे लगता है कि ये तीन मैचेस जो होने वाले हैं ये Australia के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज्यादा फेवरेबल है, बहुत ज्यादा अच्छे हैं। आप ये भी कहोगे कि मैच तो India भी खेलेगी, India ऑलरेडी अपनी सॉइल को, अपनी कंडीशन को जानती है, बट जब Australia आकर के तीन मैच खेल कर जाएगा तो उनको पूरी तरह से पता होगा। और शायद इसी वजह से India जो है वो अपने प्रीमियम बैटर्स को और कुछ बॉलर्स को नहीं लाना चाह रहा है पहले दो मैचेस में, शायद ये एक बहुत बड़ा रीजन है उसका।
बट लेकिन उसका कोई कुछ खास फायदा मुझे नहीं लगता होगा कि देखो, Australia टीम के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे तो डेविड वार्नर आईपीएल में मौजूद थे, स्टीव स्मिथ नहीं थे, पैट कमिंस एक बार फिर से अच्छी फॉर्म में आएंगे, जॉश हेजलवुड लंबे अरसे से नहीं खेले थे India में इतने ज्यादा मैचेस, तो कहीं ना कहीं ये बात से मैं मानता हूं कि आपकी कि ठीक है, बट कहीं ना कहीं टीम India का फायदा ये है कि जो हमारे बैकअप प्लेयर्स हैं, जैसे केएल राहुल ने वर्ल्ड कप से पहले ज्यादा मैचेस नहीं खेले, अय्यर ने नहीं खेले हैं, Surykumar Yadav जिनको मैं देख रहा हूं उनके पास मेरे ख्याल से ही लास्ट चांस है, अगर आज उन्होंने परफॉर्म नहीं किया तो ये बाहर है वर्ल्ड कप से।
बिल्कुल, फिर और मौके मिलना मुश्किल। अच्छा, जैसे आप कह रहे हैं कि शायद आपकी नजर से ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं हो, आपने डेविड वार्नर की बात करी, पैट कमिंस की मैं बात करूंगा। पैट कमिंस ने पिछले 2022 से, I think 2022 के नवंबर से ओडीआई नहीं खेला है, तो उसके लिए पैट कमिंस के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, because हाँ Australia के तो पैट कमिंस, because उन्होंने काफी टाइम से ओडीआई नहीं खेला, ऑलमोस्ट एक साल से नहीं खेला है, और वो ओडीआई खेलने आ रहे हैं सीधा इंडियन सॉइल पर।
हाँ। वही मतलब Australia के लिए फायदेमंद है।
हमने पिच देखी, पिच कितनी ग्रासी और अच्छी लग रही है देखने में, it looks like कि फास्ट पेसर को, पेसर्स को हेल्प मिलने वाली है।
अच्छी पिच है।
तो पैट कमिंस कहीं ना कहीं उस चीज से ही बहुत एक्साइटेड होंगे।
आ, मेरी नजर में जो प्लेयर टू वॉच आउट है इस मैच में रविचंद्रन अश्विन और Surykumar Yadav. क्या लगता है आप किन दो खिलाड़ियों को देखना चाहेंगे?
आ, मैं केएल राहुल को देखना चाहूंगा, और उसका रीजन ये है कि केएल राहुल का एवरेज एज अ कैप्टन बहुत अच्छा नहीं है।
ओके।
जी हाँ, तो मैं देखना चाहूंगा कि वो कैसे कोप अप करते हैं उस चीज से।
<laughs> उनकी कैप्टनसी में ईशान का एवरेज बहुत अच्छा है।
हाँ, तो मैं केएल राहुल को देखना चाहूंगा कि जिस फॉर्म से वो अभी आए हैं और अभी उनको जब कैप्टनसी मिली है दो मैच में वो जो लीड कर रहे हैं, उनका 19 का average as a captain in ODI. तो इस चीज को इंप्रूव करना, किस तरह से उनका क्या प्लान रहेगा, ये हमें देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, because अब Australia के अगेंस्ट खेलोगे, Australia के प्रीमियम पेसर्स रहेंगे। हालांकि पहले मैच में स्टार्क नहीं खेल रहे हैं, लेकिन ग्लेन मैक्सवेल नहीं है, लेकिन आपके पास कमिंस रहेंगे।
स्टार्क नहीं खेल रहे हैं, ग्लेन मैक्सवेल नहीं है।
तो आपको I think Josh हेजलवुड भी रहेंगे।
हेजलवुड रहेंगे आपके पास।
तो ये इन पेसर्स के सामने आप कैसे खेलते हो, आपका स्पिनर्स भी, तो ये जो पूरा अटैक है सामने आप किस तरह से खेलते हो, कैसे आप अपने एवरेज को इंप्रूव करते हो, क्योंकि आपकी फॉर्म हाल ही में बहुत अच्छी है। तो ये देखना मेरे हिसाब से मैं केएल राहुल के लिए बहुत मतलब I am just keen to watch.
तो मेरे लिए मोहम्मद शमी भी हैं। अच्छा, Surykumar Yadav को मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उनका ओडीआई बहुत बहुत अच्छा तो छोड़ो बुरा चल रहा है।
हाँ,
25 इनिंग में चौबीस समथिंग के स्ट्राइक रेट के साथ, सॉरी एवरेज के साथ खेल रहे हैं। जिस कहते हैं ना ओहदे के खिलाड़ी हैं स्काई, वो बहुत ही गंदा है उनके हिसाब से।
बिल्कुल।
दूसरी चीज ये कि आप पिछली बार जब Australia के खिलाफ खेले थे तो आपने लगातार तीन डक दिए थे, तो आपके जहन में वो भी चलेगा।
यस, हाँ, राइट, वो भी चल रहा होगा बिल्कुल।
दूसरी चीज, वर्ल्ड कप से पहले अगर आपने नहीं परफॉर्म किया तो भले से राहुल द्रविड़ ने अभी बोल दिया कल कि हम बैक करेंगे, राहुल हमारी वर्ल्ड कप की टीम में है, सॉरी स्काई हमारी वर्ल्ड कप की टीम में है, तो बट एक कब तक आप बैक करेंगे उनको?
हम्म। कब तक आप बैक एग्जैक्टली, मतलब आपको एग्जैक्टली, आपको कोच ने सामने से ये बात कह दी है, खुले में कह दी है कि हम स्काई को बैक करेंगे क्योंकि हमें स्काई की एबिलिटी पे बिलीव करते हैं और वो आपको एक मैच ऐसा लेकर आएंगे जो आपके पूरे पूरे मैच को टर्न कर देंगे, मतलब जहां पर आप हारने वाले होगे वो जिता देंगे।
आप एक एक मैच के लिए नहीं खिलाते ना खिलाड़ी को, टूर्नामेंट के लिए खिला रहे हैं। <laughs>
तो कुछ ऐसा मैच। अब इस इंतजार में हमने ऐसा शायद ईशान किशन का भी बीच में इंतजार किया था, शुभमन गिल का भी इंतजार किया था, शुभमन गिल भी वापस आए, ईशान किशन भी वापस आए। तो उम्मीद हम करेंगे कि Surykumar Yadav, हाँ सूर्य कुमार, हाँ एग्जैक्टली, ये बहुत बड़ी बात है कि स्काई ने ओडीआई में वो फॉर्म देखी ही नहीं है, उन्होंने वो मैच खेला ही नहीं है।
मगर वो वापस आए थे ना, स्काई अभी आए ही कहाँ है, <laughs> देखे ही नहीं है हमने।
तो हम इंतजार इस बात का रहेगा कि कैसे वो लंबे फॉर्मेट को खेलते हैं, क्योंकि आपको अगर 20, 30, 40 बॉल खेलनी हो आप वो खेल कर चले आते हैं, बट लंबा फॉर्मेट जब आता है क्या आपके पास उतना पेशेंस है कि आप वो खेल पाओ? तो
India की फारूक प्लेइंग 11 क्या होने वाली है लगभग? प्रोबेबल 11 की बात करें तो मेरे ख्याल से शुभमन गिल के साथ ईशान किशन ओपन करेंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
नंबर तीन पर स्काई को देखेंगे कि तिलक वर्मा, दोनों हैं।
आ, मैं स्काई के साथ जाऊंगा बिकॉज स्काई को अब ज्यादा मौका, देखिए स्काई जो है वो वर्ल्ड कप की टीम में भी है, हाँ स्काई जो है वर्ल्ड कप की टीम में भी है, तो आप नंबर तीन पर मुझे लगता है स्काई के साथ जाना चाहिए।
मुझे भी लगता है क्योंकि तिलक वर्मा हमारे पास वर्ल्ड कप में नहीं है। हाँ तिलक हो गए। नंबर चार पर केएल राहुल खुद करेंगे या श्रेयस अय्यर को?
केएल राहुल बिल्कुल नहीं, केएल राहुल, केएल राहुल
केएल राहुल बैट करेंगे खुद। नंबर पांच पर श्रेयस अय्यर, अय्यर आ जाएंगे फिर नंबर पांच पे।
नंबर पांच पर आप अय्यर, अगर अय्यर फिट हैं कंप्लीटली तो हाँ
उसके बाद नंबर छह पे जडेजा आ जाए, अश्विन
जडेजा आ जाएंगे उनके बाद। अश्विन, अश्विन, अश्विन जी हाँ, जी हाँ अश्विन, क्योंकि कुलदीप ऐसे भी रेस्ट कर रहे हैं
मेरे हिसाब से खेलेंगे क्योंकि आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं। सात पे अश्विन हो गए, हाँ कुलदीप है नहीं, तो अब बचे पेसर्स, यहां से फिर पेसर्स आ जाएंगे शार्दुल ठाकुर,
यहाँ से। अब ठीक है शार्दुल ठाकुर, ओके ओके,
मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और एक और कौन आएगा, किसको लाना चाहेंगे? मोहम्मद सिराज को बिठाएंगे या फिर लाएंगे, आराम देंगे, क्या करेंगे?
मोहम्मद सिराज,
भले से
देखिए आप आराम दे सकते हैं क्योंकि आप नहीं चाहोगे तीन का तीन मैच उन्हें खिलाना जिस तरह से आप हाँ लेकिन देखिए हाँ फिर वही ना कुलदीप यादव भी है वहां पर फॉर्म में है तो
जिस फॉर्म में है वो एक, लेकिन रिदम भी टूटने वाली बात रहेगी। ये प्रॉपर इलेवन बन रही है। अगर हमारे पास कुलदीप यादव तो आराम देने के चले गए क्योंकि वरना वो स्क्वाड में भी नहीं है।
मुझे लगता है कि सिराज को आप पहले मैच में बिठा सकते हो, हालांकि हालांकि आप फिर वही आपको फिर एक स्पिन लेना पड़ेगा।
खिलाएंगे कैसे फिर? स्पिन में वॉशी,
वॉशी वॉशी वुड डू क्योंकि वॉशी बैट भी कर लेते हैं तो अगर आपको डेप्थ की ज़रूरत होगी तो वॉशी वहाँ पर हेल्प कर देंगे।
क्योंकि लेकिन
हालाँकि देखिए कहीं ना कहीं मेरा मेरा मन ये कह रहा है कि हम चार पेसर के साथ जाएँ तो ज़्यादा बेहतर अटैक होगा।
वही मोहाली के पीछे तो मुझे लग रहा है सिराज बुमराह
सिर्फ़ मोहाली के लिए हम ये अटैक रख सकते हैं और अगले गेम पर हम हो सकता है एक, एक पेसर को बिठा दें।
हाँ सिराज बुमराह शार्दुल और शमी।
और शामी।
ये मेरे हिसाब से सही बैठ रहा है बाकी देखने वाली बात होगी स्टीव स्मिथ की कप्तानी एक बार फिर से वाइस कैप्टन है।
जी हाँ।
आ, मुझे India में उनका एवरेज इतना है कि मेरे ख्याल से छियासठ का एवरेज है। वो लास्ट टाइम आए थे छियासठ बॉलों में 110 साठ पैंसठ बॉलों में 110 मार के गए थे और दो सेंचुरी आई थी तो स्टीव स्मिथ एक बार फिर से लगभग उनके मुझे ऐसा लगता है होम सॉइल पे खेल रहे हैं वो।
स्टीव स्मिथ। हाँ वो बिल्कुल जैसे विराट कोहली Australia आके खेलते हैं वैसे स्टीव स्मिथ यहाँ आके खेलते हैं।
Australia बिल्कुल स्टीव स्मिथ ने इन दोनों ने बिल्कुल हिसाब बना रखा है तू मेरे घर पे मैं तेरे घर पे दोनों पे लेंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आ, बात करते हैं तो डेविड वार्नर खेलेंगे।
हम्म।
डेविड वार्नर के साथ
मिच मार्श खेल मिच मार्श खेलेंगे। अच्छा ओपन नहीं करेंगे हाँ ओपन नहीं करेंगे मिच मार्श।
ओपन मेरे ख्याल से नहीं करेंगे मेरे ख्याल से। मोस्ट प्रोबेबली ओपन करेंगे ट्रेविस हेड तो बाहर हो गए वरना ट्रेविस हेड करते।
ट्रेविस हाँ ट्रेविस हेड डेफिनेटली मतलब बट तो अभी तो है नहीं।
हाँ। तो फिर मिच मार्श ही ओपन के लिए और कौन है फिर आपके पास?
मिच क्योंकि आपके पास ट्रेविस हेड ट्रेविस Travis Head नहीं है सॉरी ट्रेविस हेड नहीं है तो मिच मार्श क्योंकि Mitch Marsh काफ़ी अच्छी फॉर्म में है अभी।
Travis Head. Mitch Marsh most probably open. हाँ तो फिर वो ओपन करेंगे और साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट किया भी था उन्होंने वनडे में तो आप कोई दिक्कत भी नहीं है।
तो वो ऊपर लेफ़्ट राइट कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। जी हाँ।
तो डेविड वार्नर मिच मार्श दोनों left hand right hand Steve Smith Marnus Labuschagne ये तो हो गए यहाँ तक के।
फिर Steve Smith Labuschagne definitely
अब लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है वो ग्लेन मैक्सवेल नहीं है लेकिन कैमरन ग्रीन है आपके पास।
Cameron Green है।
मतलब एक प्रॉपर स्ट्रेंथ वाली टीम है।
कैमरन ग्रीन
पाँच हो गए आपके पास।
फिर एलेक्स कैरी 99 अभी उनका आया था बहुत अच्छा।
एलेक्स कैरी मार्कस स्टोइनिस
हाँ माइक स्टोइनिस बिल्कुल। माइक स्टोइनिस
ठीक है मार्कस स्टोइनिस। अब आते हैं यहाँ से बॉलर आ जाएँगे इनके पास proper. Sean Abbott Pat Cummins फिर जॉश हेजलवुड स्पिनर कौन आ जाएगा?
Sean Abbott आ जाएँगे फिर अपने स्किपर आ जाएँगे पैट कमिंस यस
एडम जैम्पा मतलब कितनी क्लियर टीम है यार।
जैम्पा जैम्पा ने हालाँकि हालाँकि जैम्पा ने बहुत वियर्ड अपना वो दिखाया है। एक मैच में जैम्पा बिल्कुल 113 रन चले आते हैं दूसरे मैच में वो एकदम कम बैक कर लेते हैं।
113 पिट जाती है अगले मैच में। हाँ तो great bowler he is a good bowler.
तो हाँ indeed is a great bowler but उस दिन उस दिन
आप सोचिए ना ऑस्ट्रेलियन पिच पे जहाँ पे फास्ट बॉलर्स की पिच होती है वहाँ पे एक स्पिनर जनरेट होता है।
Australia से पता है क्या Australia से कभी कोई स्पिनर निकल कर आता है I don't know I have respect for them क्योंकि वो Australia इंग्लैंड इन जगहों पर से कोई स्पिनर निकल कर आता है ये Australia से आया तो इन जगहों से कोई स्पिनर निकल के आता है इट मींस के उनके पास वो स्पार्क है।
या शेन शेन वॉर्न इंग्लैंड से आए Australia से आए थे तो कुछ है कुछ है। और India में तो फिर वो और ज़्यादा हैवी हो जाते हैं वो।
India में तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा हालाँकि मुझे लगता है कल वाले मैच में शायद उतना इफ़ेक्टिव ना हो जैसा कि पिच देखकर लग रहा है।
तो कुल मिला के
अब कल पिच रिपोर्ट आती है उसमें और डिटेल पता चलेगा।
नहीं लेकिन उन, उन्हें खेलने की आदत है ना उस पिच पे फारूक।
लेकिन हाँ ये है।
तो मेरे ख्याल से वो है कि दिमाग में चलेगा फास्ट बॉलर पिच है ओके ये तो मेरी वाली पिच है।
हाँ because पिच में ग्रास है तो वो पेसर्स को हेल्प करने वाली पिच।
बट तो Australia टीम से किसको देखना चाहेंगे? मेरे लिए स्टीव स्मिथ और Pat Cummins.
यार Steve Smith as always मतलब आप India में खेल रहे हो मैं मैं लेबोशेन को देखना काफ़ी मतलब because Labuschagne का ओडीआई डजंट मैटर क्योंकि देखिए
मुझे हमें वैसे जॉश जॉश हेजलवुड ज़्यादा पसंद है। वर्ल्ड कप टीम में नहीं है। नहीं वही तो इसलिए कह रहा हूँ मौका है अभी 28 तारीख तक चेंज कर सकते हैं।
वही वही मैं वही मैं कह रहा हूँ क्योंकि अभी वर्ल्ड कप टीम में आपको वो भी नहीं थे इंग्लैंड के वो अभी जो हाल ही में चेंज हैरी ब्रूक नहीं थे, जेसन रॉय, आप जेसन रॉय के बाद हैरी ब्रूक को लाते हो।
हैरी ब्रूक, जेसन रॉय बाहर जाते हैं, इंजर्ड होते हैं। हालाँकि मैं बताऊँ फारूक, ये बहुत कहने वाली बात है, इंजरी फिंजरी मुझे पता नहीं, लेकिन हैरी ब्रूक का कंफर्म था।
हाँ वो बिल्कुल हैरी ब्रूक बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर आते हैं। Marnus Labuschagne कंकशन रिजर्व के नाम से आप जाने जाते हैं कि भाई वो आते हैं, तो आपको लास्ट 28 तक डेट है, 28 तक चेंज हो सकता है, उसके बाद भी चेंजेस कर सकते हैं, बट उसके लिए आईसीसी का आपको मतलब आईसीसी से आपको बातचीत करनी पड़ेगी, तो चांसेस उसके बाद भी हैं।
हाँ। इंजरी बता दो।
हाँ उसके बाद भी चांसेस हैं। तो इसका मतलब ये है कि लेबुशेन काफी मतलब उनका काफी अच्छा मौका है एक बार फिर से कुछ ऐसा लाजवाब करने का कि भाई आप वर्ल्ड कप की टीम में आ जाओ।
बाकी मोहाली में मैच है, ये हमारे प्लेयर टू वॉच थे। आपको क्या लगता है वो कौन से खिलाड़ी हैं जिन पर नजर रहने वाली है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनकी परफॉर्मेंस पर सिलेक्टर्स नजर रखने वाले हैं? अगर आपको लगता है तो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। मैच हम आज आपके साथ बस देखना शुरू कर देंगे, डेढ़ बजे से मैच शुरू हो जाएगा, टॉस एक बजे हो जाएगा। और आप कहाँ पे ये मैच फ्री में देख सकते हैं वो हमने वीडियो में आपको बता दिया है, आप चैनल पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते स्पोर्ट्स बुक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।